क्या आपकी ज़िंदगी में जहर घोलने वाले लोग अपने हैं? आपको तड़पाने वाले लोग अपने हैं और उनको गलती का एहसास भी नहीं है कि उन्होंने क्या किया है आपकी ज़िंदगी के साथ। आपको अकेला छोड़ा है, आपका साथ छोड़ा है, आपको दुख दिया है, तो आज की रीडिंग आपके लिए है। सो हेलो एवरीवन, मैं Ritu Bhardwaj tarot reading 2190 से मेरे चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप सबका दिन अच्छा जा रहा होगा, आप सब लोग अपनी लाइफ में खुश होंगे, पॉजिटिव होंगे और आगे बढ़ रहे होंगे। तो चलिए आज इन टैरो कार्ड से जानने की कोशिश करते हैं क्या कुछ डिवाइन ने सोच के रखा है आपके लिए और क्या कुछ सोच के रखा है इन लोगों के लिए जिन्होंने आपकी ज़िंदगी में जहर घोला है, आपको परेशान किया है। सो, जल्दी एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब करेंगे तो आप हमारे इस टैरो चैनल का हिस्सा बन पाएंगे और कार्ड्स के साथ कनेक्ट हो पाएंगे। कार्ड्स में एनर्जीज़ होती हैं, सो एनर्जीज़ एब्जॉर्ब करनी ज़रूरी होती हैं, एनर्जीज़ को ब्रेक नहीं करना है। सो इस रीडिंग को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सो पहले हम आपकी एनर्जीज़ को यहाँ पर चेक करेंगे, फिर हम देखेंगे क्या कुछ इन लोगों के लिए डिवाइन ने तय किया है, क्या कुछ आ रहा है थर्ड पार्टी के लिए, कर्मा क्या आ रहा है इन लोगों के लिए ज़िंदगी में। तो चलिए एक प्रेयर के साथ मैं इस रीडिंग को शुरू कर रही हूँ। So I am happy, healthy, beautiful, smart and a powerful person. I want love, peace, money and success in my life. So all the divine energies, Bajrangbali universe, angels, please viewers को बताइए क्या कुछ है इनकी लाइफ में, क्या कुछ आ रहा है इनकी लाइफ में। सो, कुछ आपकी एनर्जीज को पहले चेक कर लेते हैं और देखते हैं क्या आ रहा है। ओके, फर्स्ट कार्ड आया है लेटिंग गो, सेकंड कार्ड आया है पॉसिबिलिटीज, ओके, थर्ड कार्ड आया है no thingness and fourth card आया है अवेयरनेस। फाइन। सो ये चार कार्ड्स आए हैं आपकी एनर्जीज को लेकर के। सो, अगर मैं बात करूं कि इन लोगों की आने के बाद आपकी ज़िंदगी में क्या हुआ है, सो फर्स्ट आया है लेटिंग गो। देखो, आपने अपनी हेल्थ को let go किया है, आपने अपनी हेल्थ के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचा है, आपने सिर्फ इनके ऊपर अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर दी है, आपने अपनी सेहत को लेकर के बहुत बड़ा खिलवाड़ किया है। आपकी सेहत, आपकी हेल्थ को इन लोगों की वजह से बहुत बहुत कुछ झेलना पड़ा है, आपकी बॉडी पर बहुत इम्पैक्ट आया है इन लोगों की वजह से। इन लोगों ने आपकी ज़िंदगी में जो भी टॉक्सिसिटी दी है, जो भी परेशानियां दी हैं, दुख दिया है, आपको फिज़िकल कहीं ना कहीं मेंटल टॉर्चर किया है और उसी वजह से आपकी हेल्थ में इश्यूज आए हैं और आपने let go किया है। मतलब वैसे ऑल दो यहाँ पर कार्ड काफ़ी कुछ बता रहा है, बट let go करने का मतलब है यहाँ पर आपकी हेल्थ को लेकर के कि आपने बिल्कुल भी चिंता नहीं की है। आपने परवाह की तो इन लोगों की, आपने चिंता की तो इन लोगों की, आपने अपने पूरा टाइम इन लोगों के लिए लगा दिया, चाहे आपके पर्सन हो, चाहे वो कोई थर्ड पार्टी हो या उनके पेरेंट्स हो या उनकी फैमिली हो या आपका रिलेशनशिप हो, जो भी कुछ हो, आपने ना धूप देखा, ना छाँव, ना बारिश देखी, ना गर्मी, आपने सिर्फ और सिर्फ इन लोगों के बारे में ही सोचा है। अपना सारा दिन, अपना सारा टाइम आपने इन लोगों को दिया है। और हुआ क्या है, इन लोगों ने जो कुछ आपके साथ किया है, गलत किया है, परेशान किया है, आपको एंग्जाइटी दी है, स्ट्रेस दिया है, जिसकी वजह से आपकी हेल्थ पर बहुत इम्पैक्ट आया है। और उस हेल्थ पर इम्पैक्ट आने की वजह से आपकी हेल्थ डाउन हुई है, ठीक है। अगर आप लोगों को मेंटल फिजिकल टॉर्चर दिया गया है, उसकी वजह से भी आपने हेल्थ पर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट झेला है, बहुत ज़्यादा परेशानियाँ झेली हैं, राइट। नेक्स्ट बात करूँ मैं आपकी मैरिड लाइफ की। सो देखो यहाँ पर आपके पार्टनर ने बहुत पॉसिबिलिटीज़ ढूंढने की कोशिश की है, आपके अलावा उन्होंने अपनी लाइफ में चॉइसेस रखने की कोशिश की है। सो आपकी मैरिड लाइफ बिल्कुल इम्पैक्ट हुई है, आपका रिलेशनशिप इम्पैक्ट हुआ है, क्योंकि आपके पर्सन ने यहाँ पर धोखा दिया है और बहुत पॉसिबिलिटीज़ को अट्रैक्ट किया है, ठीक है। आपके होने के बावजूद भी आपके पार्टनर ढूंढते रहे हैं कुछ और, किसी और को। सो यहाँ पर डेफिनेटली बिट्रे का स्मेल आ रहा है, यहाँ पर धोखेबाजी दी है आपके पार्टनर ने आपको, और आपको एक्सेप्ट नहीं किया है या आपको कमिटमेंट नहीं दिया है या आपका साथ उन्होंने बीच में ही छोड़ दिया है किसी और की वजह से। सो डेफिनेटली यहाँ पर बहुत बुरी चीज़ें की गई हैं आपके साथ, धोखा जो आपने सहन किया है, बर्बादी जो आपने सहन की है, इन लोगों की तरफ से जो कुछ भी नेगेटिविटी आपने सहन की है वो बहुत ही बुरी है, ठीक है। सो यहाँ पर आपका रिलेशनशिप जो भी ख़राब हुआ है वो इन लोगों की कॉन्स्पिरेसीज़ की वजह से, झूठ की वजह से, ठीक है, जो बकवास लाइफ इन्होंने ज़िंदगी जी है उसकी वजह से, अपनी ज़िंदगी में पॉसिबिलिटीज़ मतलब सारी खुशियाँ अपनी लाइफ में तो ढूंढने की कोशिश की है, ठीक है। इतने मीन लोग हैं ये, इतने सेल्फ सेंटर्ड लोग हैं ये, अपने बारे में ही सोचा है सिर्फ इन्होंने, आपके बारे में रत्ती भर नहीं सोचा है, चाहे आपके पार्टनर हो या जो भी आपका रिलेशनशिप हो, ठीक है। सो इतने मीन, इतने लोग ये अपनी अपनी सेल्फ खुशियों के बारे में, सिर्फ अपने बारे में सेल्फिश हैं ये बहुत ज़्यादा, तो आपके बारे में तो एक परसेंट इन्होंने सोचा नहीं है, ठीक है। और अपने लिए सारी खुशियाँ इकट्ठे करने की कोशिश की है, चाहे आपको धोखा देकर ही हो, चाहे आपको फिज़िकल मेंटल वायलेंस दे करके हो। तो ये लोग जो है ना, इन्होंने हर तरीके से आपको दबाने की कोशिश की है। आपकी लाइफ में फाइनेंसेस तो छोड़े ही नहीं है, ठीक है। आपको बिल्कुल ब्लैंक कर दिया, आपके दिमाग के साथ इस तरीके से इन्होंने खेला है, आपकी ज़िंदगी के साथ इस तरीके से इन्होंने खेला है कि पूरी नेगेटिविटी आपके फाइनेंसेस के ऊपर आ गई है, ठीक है। आप फाइनेंशियल फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा वीक हुए हो, आपके हाथ से पैसा छीन लिया गया है, आपकी प्रॉपर्टी पे कब्ज़ा किया गया है, आपके आ, आपके जो भी असेट्स हैं उनके ऊपर कब्ज़ा कर लिया गया है, आपको हटा दिया गया है वहाँ से। तो आपकी पोजीशंस हटा दी गई हैं, आपको या तो घर से निकाल दिया है या आपका सामान छीन करके भाग गए हैं, या आपका आपको आपका सब कुछ यहाँ पर नेगेटिव किया है इन लोगों ने। आपकी खुशियाँ छीनी हैं, आपके पैसे छीन लिए, आपका ज़मीन जायदाद पे को हड़प लिया, आपके बच्चे तक ले लिए इन्होंने, आपकी जो भी खुशियाँ थी, जो भी आपका जीने का सहारा था, वो इन्होंने छीन लिया। सो कुछ भी नहीं बचा है आपके लिए, बिल्कुल ब्लैंक इन्होंने आपकी ज़िंदगी कर दी है। इतनी नेगेटिविटी इन्होंने आपकी लाइफ में दी है कि आप कहीं ना कहीं अपने खुद को नहीं संभाल पाए हो, आप इस अंधेरे से निकल नहीं पा रहे हो, आप कहीं उजाले की खोज में ढूंढ रहे घूम रहे हो। आपने बहुत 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 ज़्यादा फाइनेंशियल क्राइसिस अपनी ज़िंदगी में देखी है इन लोगों की वजह से। सो डेफिनेटली यहाँ पर बहुत पेनफुल सिचुएशंस मुझे दिखाई दे रही हैं। एंड देखो, आपको कहीं ना कहीं इन सब के चलते आपको एक अवेयरनेस ज़रूर आया है आपके करियर के लिए कि आपको अपने करियर पे आपने कहीं ना कहीं फोकस करना शुरू किया है इन सब प्रॉब्लम्स के बाद, क्योंकि फाइनेंसेस अगर चले गए हैं और अगर करियर भी ख़राब हो गया तो आप कहीं के भी नहीं रहोगे। तो आप में से कई लोगों ने तो इस चीज़ अभी इस यहीं पर अटके हुए हो, आप में से कई लोग अभी समझ ही नहीं पा रहे हैं क्या करें। तो ये गाइडेंस का कार्ड भी है आप लोगों के लिए कि अगर आप लोग फाइनेंशियली प्रॉब्लम फेस कर रहे हो तो आपको करियर पे फोकस करने की ज़रूरत है। अगर हेल्थ प्रॉब्लम फेस कर रहे हो तो डेफिनेटली यहाँ पर भी मैं बोलूँगी फाइनेंसेस और करियर पे फोकस करने की ज़रूरत है। अगर मैरिड लाइफ में या रिलेशनशिप में प्रॉब्लम है तो भी आपको करियर और फाइनेंसेस पे फोकस करने की ज़रूरत है, because यही दो चीज़ें हैं जो आपको आगे लेकर के जाएंगी, आपके लिए फाइनेंसेस इकट्ठा करेंगी। सो अगर आप स्टडी करते हो, अगर आप एजुकेशन में हो तो प्लीज़ अपनी एजुकेशन पर फोकस कीजिए। अगर आप करियर ओरिएंटेड हैं, अगर आप जॉब करते हैं या बिजनेस करते हैं तो प्लीज़ उस पर फोकस कीजिए, क्योंकि जिस तरीके से इन्होंने आपकी ज़िंदगी को ख़राब किया है, आगे आने वाला फ्यूचर आपको बहुत प्रॉब्लम में डाल सकता है। सो डेफिनेटली यहाँ अगर आप लोगों ने ऑलरेडी काम करना शुरू कर दिया है तो thumbs up, well and good, superb. अगर नहीं किया है सो प्लीज़ यहाँ पर गाइडेंस आई है कि आप करना शुरू कीजिए, क्योंकि अगर आप अपने हेल्थ पे नहीं फोकस करेंगे, आप अपने फाइनेंसेस पे नहीं फोकस करेंगे, करियर पे नहीं फोकस करेंगे, तो आपकी लाइफ आगे फ्यूचर भी ख़राब हो जाएगा। पास्ट तो ऑलरेडी इन लोगों ने बर्बाद कर ही दिया है। प्रेजेंट की बात करूं तो प्रेजेंट में आप लोग निकलने की कोशिश कर रहे हो, आप में से कई लोग अभी भी अटके हुए हैं, ठीक है। सो यहाँ पर प्लीज़ अपने ऊपर, ये जब ये सेल्फिश हैं तो आप क्यों नहीं सेल्फिश हो रहे हो, आप क्यों नहीं अपने बारे में सोच रहे हो। सो आपको अपने बारे में सोचने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। कब तक इनकी उंगलियों पर हम नाचते रहोगे आप, ठीक है। सो बिल्कुल अपने अपने पे फोकस कीजिए, अपनी लाइफ पे, अपने पैसों पे, अपने करियर पे फोकस कीजिए और आगे बढ़िए, ठीक है। सो यहाँ पर मैं कुछ लूँगी कि क्या कुछ इन लोगों की लाइफ में आ रहा है, क्या कुछ डिवाइन ने डिसाइड करके रखा है इन लोगों के लिए, क्या कुछ कर्मा इन लोगों के लिए आएगा, क्या है इनकी ज़िंदगी का सच, क्या होने वाला है इनकी लाइफ में। तो चलिए वो भी यहाँ पर देख लेते हैं क्या डिवाइन बताना चाह रहे हैं। ऑल साइन रीडिंग है, साइन पे मत ध्यान दीजिएगा। ओके, the tower का कार्ड आया है, ओके फाइन।
ओके, फाइव ऑफ पेंटिकल्स आई है यहाँ पर, फाइन। टू ऑफ वॉन्ड आया है, ओके, एंड डेविल, डेविल आया है यहाँ पर। सो, देखो क्या आया है इन लोगों के लिए, कर्मास क्या आ रहे हैं इन लोगों के लिए। सी इनके इनकी जो हेल्थ है, ठीक है, इनका इनके इनकी हेल्थ में इतना डाउनफॉल आता हुआ, ये देखो कार्मिक्स देखो आप, कर्मा देखो ज़रा, टावर का कार्ड है, सब इनकी हेल्थ इतनी बर्बाद हो जाएगी, इतना डाउन आएगा इनका हेल्थ कि कर्मास इनको उठा नहीं पाएंगे, गिरते ही चली जाएगी इनकी हेल्थ, ठीक है। आगे आने वाले टाइम में इनको अपनी हेल्थ को लेकर के बहुत परेशानियां झेलनी पड़ सकती हैं, ये चक्कर काट काट के परेशान हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि इन्होंने दिया है नेगेटिविटी, इन्होंने दिया है काला जादू, इन्होंने किया है काला नेगेटिविटी आपकी ज़िंदगी में। सो डेफिनेटली इनकी हेल्थ पे तो इम्पैक्ट आएगा। ये जो भी इन्होंने किया धरा है ना, black magic, evil eye, spell work, ये सब इनके ऊपर लौट करके आएगा और ये इनकी तबीयत ख़राब हो जाएगी, बिल्कुल बर्बाद हो जाएंगे, एक एक दूसरे से अलग हो जाएंगे, एकदम नेगेटिविटी में जाती हुई दिखाई दे रही है इनकी हेल्थ आगे आने वाले टाइम में। सो, यहाँ पर अपने घुटनों पर आ जाएंगे, चल फिर नहीं सकेंगे, इनकी हेल्थ डाउनफॉल पर ही है, बढ़ेगी नहीं, इनकी हेल्थ अच्छी नहीं होगी, बर्बाद ही होती चली जाएगी आगे आने वाले टाइम में। सो डेफिनेटली कर्मा क्लेम कीजिएगा कमेंट बॉक्स के अंदर। मैरिड लाइफ की बात करूँ तो मैरिड लाइफ डेफिनेटली यहाँ पर इनकी अगेन ख़त्म होती हुई दिखाई दे रही है, because कोई एक पार्टनर छोड़ करके चला जाएगा, कोई एक पार्टनर बर्बादी की तरफ जा रहा है, कोई एक पार्टनर बिल्कुल यहाँ दूसरे का पीछा करेगा। मैं देखो फिजिकल हेल्थ ख़राब हो रही है, ठीक है, हेल्थ ख़राब है, पैसों में डाउनफॉल है, तबीयत ख़राब हो रही है, घर संसार सब लुट गया है, सड़क पर आ गए हैं। सो डेफिनेटली इनकी मैरिड लाइफ बर्बाद हो रही है। ये लोग इनमें से एक दूसरे को छोड़ करके ये लोग निकलते भागते हुए दिखाई दे रहे हैं एंड सड़क पर आ जाएंगे ये लोग। सो कर्मा क्लेम कीजिएगा। Divine thank you, thank you universe very much. Finances देखें तो फाइनेंसेस देखो बिल्कुल यहाँ पर एक दुविधा में फंस जाएंगे, क्या करें क्या ना करें, आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, सिर्फ खड़े होकर देख रहे हैं, कुछ नहीं हो पाएगा फाइनेंसेस में। फाइनेंसेस में भी कन्फ्यूजन्स, प्रॉब्लम्स अटक जाएंगी इनकी लाइफ में, कोई ग्रोथ नहीं है इनकी ज़िंदगी में। फाइनेंसेस की मैं बात करूं, आपका सब कुछ छीना है, इनकी ज़िंदगी से सब कुछ छिन जाएगा, सब लुट जाएगा, इनकी दुनिया लुटने वाली है, ठीक है, मार्क my words, इनकी दुनिया लुटने वाली है और बहुत जल्द होने वाला है। करियर, करियर की तबाही आप देखो, बिल्कुल डेविल एनर्जी है यहाँ पर, इनके करियर ख़त्म हो जाएगा, बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, टॉक्सिसिटी आ जाएगी इनके करियर के अंदर। जो भी जहाँ पर भी ये काम कर रहे हैं, जो भी ये काम कर रहे हैं, बिल्कुल बर्बाद हो जाएगा इनका काम। अगर ये जॉब पर हैं तो जॉब से निकाल दिए जाएंगे, क्योंकि फाइनेंसेस भी डाउन आ रहे हैं, इनके मैरिड लाइफ भी अलग हो रही है। सड़क पे आने का मतलब यही है कि यहाँ पर डेविल की एनर्जी, डेविल की आई इनके ऊपर पड़ रही है और इनका किया धरा कर्मा इनके ऊपर आ रहा है। सो डेफिनेटली अगर मैं बात करूँ इनके करियर की, तो करियर ख़त्म हो जाएगा, सड़क पर ये लोग आ जाएंगे, बर्बाद हो जाएंगे।
टॉक्सिक हो जाएगा इनका रिलेशनशिप, नेगेटिविटी आ जाएगी इनके घर के अंदर और हर तरीके का ब्लैक मैजिक इनके ऊपर वापस किया आएगा अगर इन्होंने आपके ऊपर करा है तो। सो देखिए यहाँ पर कार्ड्स किस तरीके से चेंज हो रहे हैं, ठीक है। आपकी ज़िंदगी में जो कुछ भी इन्होंने दिया है वो डेफिनेटली इनके ऊपर वापस आ रहा है। इनको नेगेटिव कर्मा मिलेगा, जो कुछ भी इन्होंने आपकी ज़िंदगी में किया है वो इस कदर इनको बर्बाद करने वाला है कि सेक्रीफाइसेस, आपके सेक्रीफाइसेस खाली नहीं जाएंगे, आपका एक भी आंसू वेस्ट नहीं होगा। आपने अगर कर्मा मांगा है तो वो इनको डेफिनेटली मिलेगा। आप स्पिरिचुअलिटी का साथ मत छोड़िए, आप डिवाइन का साथ मत छोड़िए। डिवाइन ही हैं जो आपको बचाएंगे। आपके भगवान, आपके गॉड को हाथ जोड़कर थैंक यू बोलिए कि उन्होंने ही आपका साथ दिया है, उन्होंने ही इन गलत लोगों को आपसे दूर किया है, नहीं किया है तो बहुत जल्द करने वाले हैं। इनको इनकी बर्बादी देखनी ही पड़ेगी, बेइज्जती झेलनी पड़ेगी, सड़क पे आ जाएंगे, खाने पीने के इनके लाले पड़ जाएंगे और कोई, कोई भी इनकी हेल्प नहीं करेगा। सो ये थे आज के कार्ड, ये थी आज की गाइडेंस। आई होप आपके साथ रेजोनेट की होगी। पॉजिटिव हो जाइए, आगे बढ़िए, सिर्फ अपने बारे में सोचिए, सेल्फिश हो जाइए। अगर आप सेल्फिश हो जाएंगे, सिर्फ अपने बारे में सोचेंगे और भगवान पे भरोसा रखेंगे तो आप ज़िंदगी में आगे ही बढ़ेंगे, आपको आगे बढ़ने से कोई भी नहीं रोक सकता है। सो चलिए सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि आगे आने वाले नोटिफिकेशंस आप तक टाइम से पहुंच सके। शेयर प्लीज़ शेयर कीजिएगा, हो सकता है इस रीडिंग की ज़रूरत और किसी को हो, किसी और की हेल्प हो जाए, किसी को मेंटल पीस मिल सके, किसी को पॉजिटिविटी मिल सके। सो चलिए थैंक यू कर दीजिएगा डिवाइन का, ग्रैटिट्यूड दीजिएगा गॉड का, यूनिवर्स का, एंजल्स का। सो पॉजिटिव रहिए, खुश रहिए। इंस्टाग्राम, यूट्यूब और फेसबुक आपका किसी भी सोशल मीडिया पे जा कर के आप हमें फॉलो कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और रीडिंग्स को भी देख सकते हैं। अगर आप लोग love readings, morning thoughts, current feelings देखना चाहते हैं तो हमारा दूसरा चैनल है व्हील ऑफ फॉर्चून tarot 2190, उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहाँ पर रीडिंग्स और भी देख सकते हैं। आई होप आपको पॉजिटिविटी मिली होगी। तो खुश रहिए, सुरक्षित रहिए, पॉजिटिव रहिए और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and have a nice day.